दोस्तों, आज हम कवर करेंगे द हंड्रेड मेंस का मुकाबला। द हंड्रेड मेंस का जो मुकाबला होगा वह होगा एन ओ एस और lns का बीच। एन ओ एस और lns का बीच जो मुकाबला होगा, ये मुकाबला कैसा होगा, दोनों टीम आपस में कितने मुकाबले खेले हैं और कौन सा टीम स्ट्रोंग होगा, कौन सा टीम कमज़ोर होगा। साथ ही साथ बताएंगे ग्राउंड पर कितने प्राइज रखा गया है और ग्राउंड किसे सूट करता है, बैट्समैन को सूट करता है या बॉलर को। अगर बैट्समैन को सूट करता है तो क्यों करता है, अगर बॉलर को करता है तो क्यों करता है, ये भी बताएंगे। चलिए आपको ज़्यादा समय ना लेते हुए मैं डायरेक्ट करेक्ट टीम पर जाकर बात करते हैं। हर एक प्लेयर के बारे में बताऊंगा, किनका लाइनअप में नाम शामिल है और वो कितने नंबर में बैटिंग करने आएगा, क्योंकि लाइनअप में नाम शामिल रहता है और बैटिंग ऑर्डर आप लोगों को मालूम नहीं रहने के कारण, रिसेंट के फॉर्म देखने के कारण उसे अपनी टीम में तो शामिल कर लेते हैं, लेकिन वो काफ़ी नीचे उतरता है, जिसके कारण आपका बैटिंग ऑर्डर, आपका बैट्समैन को ग्राउंड पर उतरने का मौका ही नहीं मिला तो नहीं मिलता है तो आ, वो परफॉर्म कहाँ से करेगा। जब वो परफॉर्म नहीं करता है तो आपका एक तरफा नुकसान हो जाता है। सबसे पहले मैं आप लोगों को विकेट कीपर सेक्शन में बात करते हैं। विकेट कीपर सेक्शन में निकोलस पूरन, देखिए निकोलस पूरन का बैटिंग ऑर्डर पाँच नंबर में है। पाँच नंबर में आने के बावजूद भी रिसेंट के फॉर्म काफ़ी ज़बरदस्त है और इनका बल्ला इतना फॉर्म में है कि इसे पाँच नंबर में आने के बावजूद भी ड्रीम टीम में यानी डीटी में आ जाता है, साथ ही साथ विकेट कीपरिंग भी करता है। तो हर कोई इसे सेफ कैप्टन और वाइस कैप्टन देकर जाएगा, लेकिन ध्यान से सुनिए, इनका बैटिंग ऑर्डर पाँच नंबर में है। अब एम पपरा, ये ओपनर आएगा। रिसेंट के फॉर्म ठीक ठाक है और खास प्रदर्शन नहीं है, लेकिन ठीक ठाक कर लेता है। ओ जरन का, ओ जरन जो है ये चार नंबर में बैटिंग ऑर्डर आएगा, चार नंबर में इन्हें बैटिंग करने का मौका मिलेगा। लेकिन ये पांच मुकाबले खेले हैं, पांचों में पांचों बार फ्लॉप्स हुए हैं, जिनके कारण सिलेक्शन परसेंट लो है। ये चौथा नंबर का बैट्समैन है। आप लोग इन तीन विकेट कीपर में से किसी को भी ट्राई कर सकते हैं, जिसे करना है कर सकते हैं, चाहे सिलेक्शन परसेंट हाई या लो। देखिए निकोलस पूरन से पहले ओ जरेब को आ सकता है। चार नंबर में इनका लाइनअप में नाम शामिल है, पाँच नंबर में निकोलस पूरन का है, ये ओपनर है। अगर आप लोग हेड टू हेड लीग या स्मॉल लीग मेगा जीएल, जीएल का सेफ टीम बनाते हैं तो इन दोनों के साथ जा सकते हैं, इसे ड्रॉप कर सकते हैं रिसेंट के फॉर्म को देखते हुए। और इनका बैटिंग ऑर्डर भी चार नंबर में आता है और ये विकेट कीपरिंग नहीं करेगा, निकोलस पूरन विकेट कीपरिंग करेगा। अब आते हैं बैट्समैन में।
बैट्समैन में आने से पहले मैं आप लोगों को पिच रिपोर्ट बता देते हैं। पिच रिपोर्ट जो है वह है batting pitch, good for pacer है। यहाँ पर एवरेज स्कोर एक सौ अड़सठ है। वेन्यू the हैंडवेल में खेला जाएगा। अब यहाँ पर देखिए <clears throat> L London ठीक ठाक प्रदर्शन करेगा, जिसके कारण अच्छे खासे उम्मीद और अच्छे खासे प्रदर्शन कर सकता है। अब यहाँ पर देखिए इम्पोर्टेंट जो है वो 102 पॉइंट दिया है। हैरी ब्रुक ठीक ठाक है, ठीक ठाक प्रदर्शन कर रहा है। इस टीम के खिलाफ एक मुकाबले भी खेले हैं अच्छे खासे। हेटमायर नीचे आता है, ये भी हिटर बैट्समैन भी कभी भी अच्छे स्कोर कर सकता है। फिलहाल के लिए इन सब का लाइनअप में नाम कामिल नहीं है, जेकर लगातार पांच मुकाबले में अच्छे खासे परफॉर्म किए हैं। और यहाँ पर देखिए ये को नहीं, इन चार बैट्समैन में से किसी भी बैट्समैन को ट्राई कर सकते हैं। अभी फिलहाल के लिए मैं हैरी ब्रुक एल को लिया हूँ, उसके बाद देखिए हेटमायर को लिया हूँ। ये तीन बैट्समैन अच्छा खासा है, किसी को ले सकते हैं। अब आते हैं ऑलराउंडर सेक्शन में। ऑलराउंडर सेक्शन में आंद्रे रसल जो पांच मुकाबले खेल कर आया है, पांचों में फ्लॉप्स हुआ है। बेन स्टोक्स दो मुकाबले खेल कर आया है, दोनों में फ्लॉप्स हुए हैं, लेकिन सिलेक्शन परसेंट लो हो गया है। आंद्रे रसल का हाई हो गया है, क्योंकि ये पार्ट टाइम बॉलिंग करता है, लेकिन बेन स्टोक्स कभी मिलता है कभी नहीं। एम सूट रिसन के फॉर्म अच्छे नहीं है और ओपनर बैट्समैन है। एल लगातार रिसेंट के फॉर्म में दो दो विकेट निकाल के जा रहा है। मिथर स्टार अच्छे खासे प्रदर्शन कर रहा है। इन्हें पांच ऑलराउंडर में से किसी भी ऑलराउंडर को रख सकते हैं, वो भी आप अपने तरीके से। अब आते हैं बॉलिंग सेक्शन में। बॉलिंग सेक्शन में यहाँ पर देखिए ओ स्टर्न हर मुकाबले में एक विकेट लिया है। डी वेल का रिकॉर्ड अच्छे हैं, लेकिन सिलेक्शन परसेंट लो है, एक आध दो मैच में विकेट नहीं मिला है। बैटसमैन दो मुकाबले खेले हैं, दोनों में अच्छा खासा प्रदर्शन किए हैं। निथल रिकॉर्ड की दृष्टि से ठीक ठाक है, लेकिन बॉलर एक्सपीरियंस है, इसे अच्छा खासा है। चलिए मैं क्यों और किस रीजन से रखूँगा ये भी बताएंगे। फिलहाल के लिए इन पांच बैट्समैन का लाइनअप में नाम शामिल है, पांचों में से किसी को भी ट्राई कर सकते हैं, वो भी आप अपने तरीके से। अब आते हैं, मैं टीम क्रिएट कर कर बताता हूँ। सबसे पहले मैं निकोलस पूरन को लूँगा, क्योंकि बैटिंग पीछे है, साथ ही साथ विकेट कीपिंग करेगा। इन्हें मात्र 10 बॉल खेलने का मौका मिल जाएगा तो अच्छे खासे परफॉर्म कर देगा। मैं इसे लूँगा और एम्पायर को ओपनर है, साथ ही साथ विकेट कीपिंग करेगा। इन्हें दो फायदा है मुझे लेने से, इसलिए मैं ले रहा हूँ। चाहे हेड टू हेड लीग या स्मॉल लीग, मेगा जीएल, जीएल का सेफ टीम, जो भी टीम लगाएंगे इन दोनों विकेट कीपर को लेंगे। अब आते हैं बैट्समैन में।
बैट्समैन में इम्पोर्टेंट एलन हैरी ब्रुक अच्छा खासा रहेगा और ठीक ठाक उम्मीद इनसे लगा सकते हैं। हेरमायर ठीक ठाक है। अब यहाँ पर ऑलराउंडर सेक्शन में एल लोदन अच्छा खासा है। यहाँ पर मिथर स्टार ठीक ठाक प्रदर्शन करेगा। एम सूट अच्छे खासे हैं। अब यहाँ पर बॉलर सेक्शन में दो बॉलर आदित्य रसील अच्छे खासे हैं। अब यहाँ पर निथल्स, अब बिंडर्स, ये जो है ये तीन बॉलर है। मैं तीन बॉलर को अभी ले रहा हूँ। तीन बॉलर, तीन ऑलराउंडर को लिया हूँ, तीन बैट्समैन, दो विकेट कीपर। अब नेक्स्ट करता हूँ। नेक्स्ट करने के बाद देखें निकोलस पूरन को हर कोई कैप्टन देगा क्योंकि नीचे उतरता है, अच्छे फॉर्म में है, लेकिन मैं कैप्टन इसे नहीं दूंगा। बैटिंग पिच है तो मैं कैप्टन आज जिनका सिलेक्शन परसेंट लो है, बैट्समैन अच्छा है, थोड़ा रिसेंट के फॉर्म बुरी है, इसलिए मैं अभी कैप्टन इसे दूंगा। कैप्टन इसे दूंगा क्योंकि पार्ट टाइम बॉलिंग करता है, ओपनर है और इन बैटिंग पिच है, हो सकता है इनका बल्ले अभी चल नहीं रहा है, लेकिन बल्लेबाज काफ़ी लाजवाब है। मैं कैप्टन इसे दिया हूँ। वाइस कैप्टन के रूप में निकोलस पूरन को या एम पर वाइस कैप्टन में निकोलस पूरन को दूंगा क्योंकि इनका सिलेक्शन परसेंट लो है और कैप्टनसी का सिलेक्शन परसेंट काफ़ी हाई है, वाइस कैप्टनसी का कम है। इन्हें सेम टू सेम कैप्टन और वाइस कैप्टन है, इसलिए मैं कैप्टन थोड़ा रिक्सी और यूनिक दिया हूँ, वाइस कैप्टन सेव दिया हूँ। अब मैं सेव टीम करता हूँ। सेव टीम करने के बाद देखिए मेरा टीम का परव्यू किस तरह से रहेगा। देखिए फिलहाल के लिए मेरा टीम का परव्यू किस तरह से रहेगा। फिलहाल के लिए मेरा टीम का परव्यू इस तरह से रहेगा, इस तरह से। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आए। चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो। जय हिंद दोस्तों।